दोस्तों, क्या आप लोगों के साथ भी ये हुआ है कि नया Windows Computer आप लोगों ने लिया, कुछ दिन तक चलाया, अच्छा चला, शायद महीने डेढ़ महीने अच्छा चला, लेकिन फिर धीरे धीरे वो Slow हो जाता है। उसके बाद तो यार साल डेढ़ साल के बाद कछुए की चाल से वो चलता है। आप चाहे कितना भी अच्छा Computer बना ले, इस टाइप की चीजें होती है, पर आखिर ऐसा होता है क्यों? मतलब इतने साल के बाद भी जब Windows इतना साल लंबे समय तक चल गया, windows 11 तक देखने को मिलता है, प्रोसेसर्स फास्ट हो गए, काफी अच्छी एडवांसमेंट हो गई टेक्नोलॉजी में, लेकिन फिर भी Windows के साथ इस टाइप की प्रॉब्लम हमेशा से क्यों जुड़ी हुई है और शायद आगे भी जुड़ी रहेगी, इन सब के बारे में video के अंदर बात करते हैं। पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हाँ टिप्स भी देने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने Computer को फास्ट भी कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करता हूं कि Windows इस तरीके से नहीं बनाया गया कि खुद का वो ख्याल खुद रख ले। मतलब Windows इस तरीके से बनाया गया है कि वो सारे काम आपके चला लेगा, लेकिन उसका ख्याल है ना आपको ही रखना पड़ेगा, जैसे कि टेम्पररी फाइलें हटाना, अनयूज रजिस्ट्री हटाना, कोई भी एरर आती है अनयूज सॉफ्टवेयर वगैरह हटाना। और ये Windows के साथ एक दिक्कत है यहाँ पे, यानी कि Windows का ख्याल आप लोगों को खुद रखना पड़ता है। अब वो कैसे, देखो यहां देखा जाए तो Windows की जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो पिछले कुछ सालों से सेम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सॉफ्टवेयर में फीचर्स या एडवांसमेंट नहीं आए। अभी के सब windows 11 काफी ज्यादा फास्ट है, पॉपुलर है और अच्छे तरीके से काम करता है, लेकिन यहाँ पे windows 11 का जो डेटा उसे वो जल्दी से जल्दी एक्सेस करना चाहता है। और सबसे बड़ी दिक्कत आती है जब आप उसके अंदर हार्ड ड्राइव का यूज करते हैं, और हार्ड ड्राइव एक की रीजन है आज के समय में जब आप उसको यहाँ पे यूज करते हैं। कुछ साल पहले तक, यहाँ से 10 साल पहले तक Windows 7 के टाइम तक एक हार्ड ड्राइव एक काफी अच्छा सॉल्यूशन था, लेकिन अब एक एसएसडी होना यहाँ पे मस्ट है। और एसएसडी से देखा जाए तो डेफिनेटली यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है उसके अंदर बूस्ट होगा, क्योंकि आज के समय में जो Windows है वो हार्ड ड्राइव पे तो चल जाता है, लेकिन उसे इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि एसएसडी पे वो सबसे अच्छी परफॉर्मेंस निकाले। और ये one of the core reason है कि क्यों आपका Windows वाला जो पीसी यहाँ पे धीरे धीरे Slow हो जाता है। लेकिन ये सिर्फ एक वन ऑफ the reason है, ये कोई मेन रीजन नहीं है, क्योंकि इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि एसएसडी होने के बावजूद भी आपका यहाँ पे पीसी यहाँ पे Slow हो गया। और उसमें से एक चीज है स्टार्टअप वाले प्रोग्राम, यानी कि Computer के अंदर बहुत सारे स्टार्टअप वाले प्रोग्राम होते हैं जो Computer को शुरू करते ही यहाँ पे बैकग्राउंड में शुरू हो जाते हैं। ये एक बहुत ही सबसे बड़ी दिक्कत है, यानी कि अगर आज भी आप अपने Computer के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करो तो वो ऑटोमेटिकली इस तरीके से हो जाएगा कि रन एट स्टार्टअप, भले ही आप उसको यहाँ पे यूज करो ना करो। और जब धीरे धीरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो और जब सारे के सारे सॉफ्टवेयर के स्टार्टअप के अंदर ही अगर स्टार्ट होने लग जाए, ये एक सबसे बड़ी दिक्कत है। ये दिक्कत अभी से नहीं है, मैं Windows एक्सपी के जमाने से देखता हुआ आ रहा हूं। ये हमेशा से ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है Windows के साथ कि कोई भी सॉफ्टवेयर डालो स्टार्टअप पे रन हो जाएगा। और इसको सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका है कि टास्क मैनेजर में जाके स्टार्टअप से सारी चीजें डिसेबल कर दो, सिर्फ उन्हीं चीजों को रख जिनकी यहाँ पे आपको जरूरत है, जिनका आप यूज करते हैं। क्योंकि पता है प्रॉब्लम क्या रहती है, काफी सारे सॉफ्टवेयर हम लोग भर लेते हैं, लेकिन उसका हम कभी यूज करते नहीं या फिर रेयरली यूज करते। लेकिन Computer चालू होते समय स्टार्टअप के अंदर बैकग्राउंड में प्रोग्राम अपने आप स्टार्ट हो जाते हैं और इससे ओवरऑल जो रिसोर्सेज होते हैं Computer का वो यूज होते हैं। और ये एक one of the key reason है कि जिससे Computer के अंदर ज्यादा सॉफ्टवेयर भरती है वो धीरे धीरे स्लो होने लगता है। लेकिन यही एक इकलौता कारण नहीं है, इसके अलावा एक कारण ये कि लोग सॉफ्टवेयर डाल लेते हैं और उसको बाद में अनइंस्टॉल कर देते हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं कई बार सॉफ्टवेयर कुछ चीजें यहाँ पीसी के अंदर रह जाती है। जैसे कि बात करें यहाँ पर रजिस्ट्री के अंदर फालतू एंट्रीज होती है, काफी सारे एरर लॉग्स होते हैं जिनसे अफेक्ट पड़ता है, काफी सारे फाइल फोल्डर बैकअप डेटा रहता है जो यहाँ पे हार्ड ड्राइव के अंदर जगह ले रहे हैं, जबकि आप उस प्रोग्राम को या यूज भी नहीं कर रहे हैं। ये भी की रीजन है यहाँ पे कि सॉफ्टवेयर का जो रेसिड्यू रहता है वो यहाँ पे रह जाता है एक पीसी के अंदर, जो कि पीसी को यहाँ स्लो बना देता है। और ऐसे ही बात ही आती है यहाँ पे updates की, क्योंकि आज के समय windows 11 में ये होता है कि अगर आप उसको नॉर्मल तरीके से यूज करेंगे तो बैकग्राउंड में उसकी अपडेट चलती रहती है, जिसके अंदर वो डेटा यूज करता रहेगा, आपके रिसोर्सेज यूज करता रहेगा, अपडेट को डाउनलोड करेगा, उसे इंस्टॉल करेगा, जिससे ओवरऑल परफॉर्मेंस यहाँ पे कम रहती है। इसको सॉल्व करने का बस एक तरीका यहाँ पे कि अपडेट को यहाँ पे आप पॉज कर दीजिए। ये एक सिंपल तरीका यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। हालांकि आप लोग में से काफी सारे लोगों ने ये भी देखा है कि अपडेट होने के बाद भी यहाँ पीसी स्लो हो जाता है। बिल्कुल ऐसी चीजें होती है क्योंकि कई बार नई चीजें आ जाती है, पुरानी चीजें हटा के नई चीजें डालते हैं तो इनकम्पैटिबिलिटी वगैरह चढ़ जाती है, जिस कारण से कई बार एरर्स वगैरह आती है, सॉफ्टवेयर ढंग से काम नहीं करते, पीसी स्लो हो जाता है। यहां तक कि दिक्कत तब भी आती है जब आपके पीसी के ड्राइवर प्रॉपरली अपडेटेड नहीं हो। मान लीजिए कि आपने Windows को अपडेट कर लिया, लेकिन जो ड्राइवर है वो पुराना पड़ा हुआ है और जो पुराना ड्राइवर है वो नए वाले के साथ अच्छे तरीके से कंपैटिबल नहीं है, यहां पर भी दिक्कत आती है। जी हाँ, ये चीज भी होती है इधर। और इसके साथ तो बात आने की जरूरत है ही नहीं कि यहाँ पे Windows पीसी के अंदर फ्रेगमेंटेशन होता है। यानी कि सीधी बात यह है कि अगर आप बहुत सारा डेटा एक जगह भर देंगे तो उसको रीड करने में भी यहाँ पे टाइम लगेगा, तो ये एक चीज है। इसके साथ ही काफी सारे लोग यहाँ पे अपने पीसी से कैशे और टेम्पररी फाइल्स भी क्लियर नहीं करते, ये एक सबसे बड़ी दिक्कत हो जाती है। और टेम्पररी फाइल्स बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे होते होते कई जीबीज तक पहुंच जाती है और ये भी एक स्लो परफॉर्मेंस का एक रीजन है। और इसके साथ ही देखा जाए तो हार्ड ड्राइव करप्शन, ये सब भी कुछ चीजें हैं जहां पे देखा जाए तो दिक्कत आती है। लेकिन देखा तो ज्यादा पुराने Computer के साथ एक छोटी सी दिक्कत ये रहती है कि धीरे धीरे अंदर डस्ट कलेक्ट होने लगती है और जैसी डस्ट कलेक्ट होने लगती है फैन अच्छे से नहीं घूम पाता, थर्मल्स उतने अच्छे नहीं हो पाते, जिस कारण से पीसी यहाँ पे स्लो हो जाता है। इवन अगर आपका Computer 4-5 साल अगर हो चुका है तो डेफिनेटली आप एक कंसीडर कीजिए उसका थर्मल पेस्ट चेंज करने का, क्योंकि प्रोसेसर के ऊपर जो फैन होता है वहां पे लगता है थर्मल पेस्ट, और थर्मल पेस्ट धीरे धीरे जब ड्राई हो जाता है तो हीट ट्रांसफर नहीं कर पाता और उसके बाद थर्मल थ्रॉटलिंग होने लगती है, यानी कि जो पीसी वो आपको प्रॉपर परफॉर्मेंस निकाल रहा है। और अगर ज्यादा पुराना Computer है, थर्मल पेस्ट एक बार ट्राई कीजिए, ये चीज काफी ज्यादा इफेक्टिव है और इस चीज का यहाँ पे यूज करके आप अपने पीसी को दोबारा से एक नई जान दे सकते हैं। मान लीजिए बहुत ही सही तरीका है, इसको मैंने यहाँ पे यूज किया है। थर्मल पेस्ट अगर 5 साल से ज्यादा पुराना Computer एक बार रिप्लेस कर दीजिए, क्योंकि ज्यादा यूज कर रहे तो वो ड्राई हो सकता है। तो दोस्तों ये कुछ चीजें थी जिनसे लोगों का जो रहता है ना कि उनका Windows पीसी इतना स्लो क्यों हो गया या फिर इतने लंबे समय से यूज कर रहा है उसके अंदर प्रॉब्लम क्यों आने लगी, ये कुछ मेजर चीजें रहती हैं। इनको अगर आप सॉल्व और फिक्स कर लेंगे ना, नया पीसी लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, पुराने पीसी में ही जान भर दी जाएगी। और ये सब भी काम ना करें ना तो एक बार Windows को दोबारा से रीइंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद तो काफी सारी चीजें यहाँ पे सॉल्व हो ही जाएंगी।
तो दोस्तों ये सारी चीजें रहती हैं यहाँ पे। बाय the way आप लोगों के साथ इस टाइप की प्रॉब्लम हुई है और आप लोगों ने इस टाइप की प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया, अगर किया है तो ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.